दोस्तों, आज मैं आपके सैमसंग की कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है आपके लिए और बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, ठीक है। तो आपने ध्यान से देखना है, ठीक है। यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग सेटिंग्स हैं आज की, बिल्कुल लेटेस्ट है। आप ये नहीं बोलेंगे कि आप इस सेटिंग के बारे में आपने पहले भी बताया है, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग है, आपने ध्यान से देखना है और आपने इनको चेंज करना है और क्या इनका काम है पूरा मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरे पास ये डिवाइस सैमसंग A71, अभी तक इसको one U I three point zero का अपडेट नहीं आया है। ये मेरा सैमसंग A51, इसको अपडेट आ चुका है। तो मैं इसमें लेटेस्ट डिवाइस में ही बताऊंगा, तो मैं इसमें नहीं बताऊंगा अभी। इसमें अपडेट आने के बाद मैं आपको सारे फीचर्स आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। फिलहाल हम जो है A51 के बारे में यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। इसको हम यहाँ पे साइड कर देते हैं, ठीक है। अब सेटिंग्स कौन सी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप अपना डिवाइस म्यूट करते हैं, ठीक है, अपना डिवाइस म्यूट करते हैं ना, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करता हूँ अपने साउंड वाले ऑप्शन पे, आप अपने डिवाइस को म्यूट करते हैं, लेकिन आपको कोई ज़रूरी काम है, ठीक है, आप, आप नहीं चाहते कि आपको कोई बंदा डिस्टर्ब करे। फॉर एग्जांपल आप कोई स्टडी कर रहे हैं या फिर आप कहीं क्लासरूम में बैठे हैं, तो आपका डिवाइस एकदम से मतलब जो है या वाइब्रेशन करना स्टार्ट कर देता है या फिर रिंगटोन बजना स्टार्ट कर देती है, तो आप डिस्टर्ब होते हैं, जो पढ़ाने वाला है वो भी डिस्टर्ब होता है। या फिर आप पढ़ रहे हैं, कहीं लाइब्रेरी में बैठे हैं या फिर कोई ज़रूरी काम कर रहे हैं, आप समझ गए ना मैं क्या बोलना चाहता हूँ, तो आपका म्यूट करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। मैं म्यूट कर देता हूँ यहाँ से। म्यूट करने के बाद जो है आपके डिवाइस में मैसेज आएगा, रिंगटोन आएगी, कुछ भी आएगा, आपको कुछ भी पता नहीं चलना, ही वाइब्रेशन होगी, ठीक है। आपका डिवाइस आपकी पॉकेट में बिल्कुल साइलेंट मोड में रहेगा। तो क्या होता है कि आप, आपको फिर बाद में याद नहीं रहता है, आप अपने डिवाइस को म्यूट ही रखते हैं, तो आपको कई बार ज़रूरी कॉल्स भी आती हैं तो आपको पंगा पड़ जाता है। आप बोलते हैं वाओ, आपको क्या बोलते हैं, ज़रूरी कॉल थी वो अटेंड करनी थी लेकिन मैं नहीं कर पाया। तो आज मैं आपके लिए उसी के लिए एक सेटिंग लेके आया हूँ। अब ध्यान से देखना सेटिंग कौन सी है, ठीक है। आपको मेरा टेम्परेरी म्यूट ये ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन करने के बाद फॉर एग्जांपल आप एक घंटे के लिए स्टडी कर रहे हैं, कोई ज़रूरी काम करनी है, आप नहीं चाहते कि आपको कोई डिस्टर्ब करे एक घंटे के लिए, तो आप एक घंटा यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। मतलब कि एक घंटे तक आपका डिवाइस म्यूट रहेगा, आपको कोई भी रिंगटोन नहीं बजेगी, कुछ भी नहीं, कुछ भी मैसेज कोई भी रिसीव, कुछ भी आपको पता नहीं चलेगा। एक घंटे बाद जब आप स्टडी कर बैठेंगे तो उसके बाद आपका डिवाइस ऑटोमेटिकली साउंड वाले ऑप्शन में आ जाएगा। टेम्परेरी म्यूट, ये है टेम्परेरी म्यूट, मतलब कि ये म्यूट ऑप्शन एकदम से बंद हो जाएगा और आपका डिवाइस दोबारा से स्टैंडर्ड मोड में आ जाएगा, साउंड मोड पे, ठीक है, है ना। तो आप एक घंटा भी काम करते हैं, दो घंटा, तीन घंटा या फिर कस्टम, आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं, पाँच मिनट, दस मिनट, बीस मिनट अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हैं, है ना मज़ेदार सेटिंग। मतलब कि आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं, एक घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट, दो घंटे, पाँच घंटे, दस घंटे, एक दिन, आप अपने हिसाब से यहाँ पे अपने कस्टम रूप से यहाँ से अपने डिवाइस को म्यूट कर सकते हैं, ठीक है। ये थी हमारी पहली सेटिंग। अब हम जो है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, तो बहुत ही ज़रूरी है, आपने ध्यान से देखना है। तो नेक्स्ट सेटिंग क्या है, जैसे कि आपके डिवाइस में सैमसंग का डिवाइस है, आपको मार्केटिंग इंफॉर्मेशन यहाँ पे आती है, एड्स आ जाती है यहाँ पे, आपकी स्क्रीन पे भी पॉपअप एड्स आ जाती हैं, ठीक है, आती है ना, आप डिस्टर्ब हो जाते हैं यार बार बार मेरे डिवाइस में एड्स क्यों आ रही हैं ये, मतलब कि आपको चाहिए नहीं वो एड्स, वो फिर भी आपके परमिशन के बगैर आपको एड्स शो कर देता है। उसको हम रिमूव कर देंगे परमानेंटली, मतलब कि हमेशा के लिए उसको रिमूव कर पाएंगे और आपको कभी भी मार्केटिंग एड्स नहीं आएंगी यहाँ पे। तो वो कैसे, तो चलिए हम जाएंगे यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे, ठीक है। सेटिंग वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, आप ध्यान से देखना है, आपने, आपने जाना है यहाँ पे प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे, ठीक है। चले गए, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रिसीव मार्केटिंग इंफॉर्मेशन, ठीक है। इसको आपने सिंपली यहाँ से बंद कर देना है। बंद कर दिया, उसके बाद आपको कोई भी मार्केटिंग इंफॉर्मेशन यहाँ पे नहीं मिलेगी आपके डिवाइस पे, और आपका डिवाइस जो है बिल्कुल ही अच्छे स्मूथली वर्क करेगा, ठीक है। इससे आपका डिवाइस स्लो भी हो जाता है, ठीक है। अब हम लास्ट एंड फाइनल सेटिंग के बारे में हम बात करेंगे। बहुत ही कमाल की सेटिंग है, ये बहुत ही अमेजिंग सेटिंग है। तो ये लेटेस्ट अपडेट आने के बाद ये फीचर हमें अवेलेबल हुआ है, ठीक है। वो कौन सा, वो वर्क कैसे करता है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, तो अब ध्यान से देखना, ठीक है। बेसिकली वो ये जो एप्लीकेशन है ये हमारी गुड लॉक, ठीक है, गुड लॉक एप्लीकेशन है। अगर आप इसे डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं तो मैं इसका लिंक दे दूंगा डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन पे, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन रहता है होम अप, तो ये आपका पहले भी ऑप्शन था, लेकिन यहाँ पे आपको चेंजेस आ चुकी हैं, ठीक है। हम होम अप पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको home screen, folder, backup and restore, share manager, task changer, जैसे कि टास्क चेंजर आपको यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, पहले आपको यहाँ पे शो हो जाता था। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देख सकते थे जो मेरा ए सेवेंटी वन डिवाइस है, ठीक है। तो इसको मैं ओपन करता हूँ, मैं इसका जो है गुड लॉक एप्लीकेशन यहाँ पे ऑन करता हूँ, ठीक है। अब क्या चेंजेस हुई हैं यहाँ पे बताता हूँ। टास्क चेंजर आपको यहाँ पे बाहर मिल जाता है, ठीक है, मिल जाता है, ठीक है। लेकिन यही टास्क चेंजर आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है, ये आपको मिलेगा होम अप वाले ऑप्शन पे। तो यहाँ पे चेंजेस हुए हैं, काफ़ी कमाल का हो चुका है। तो आप देखना है यहाँ पे ध्यान से, ठीक है। टास्क चेंजर आपको दिख रहा है। जब आप पहली बार इसे क्लिक करेंगे तो आपका वन you I update मांगेगा, ठीक है। जब क्लिक करेंगे तो आपको वन you I update, आपका वन ए जो होम है ना वो अपडेट मांगेगा। वो आपने अपडेट कैसे करना है, वो आपने जाना है यहाँ पे। आप ध्यान से देखने वाली चीज़ है, ध्यान से देखना आपने गलेक्सी स्टोर पे जाना है। यहाँ पे गलेक्सी स्टोर पे जाने के बाद आपने वन you I home ऊपर सर्च कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे वन you I home, ठीक है, वन you I होम, ठीक है, सर्च कर लिया आपने, यहाँ पे सर्च कर लेना एक बार, फिर आपको ये दिखेगा यहाँ पे सैमसंग वन you I home, ठीक है, ओपन हो रहा है ना। अब ध्यान से देखना, आपने इसे यहाँ से अपडेट कर लेना है। अपडेट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपने इसे अपडेट कर लेना है, ठीक है। अपडेट मैंने कर लिया ऑलरेडी। तो आते हैं अब हमारे दोबारा से गुड लॉक वाले एप्लीकेशन पे, ठीक है, समझ गए ना। अगर आपके डिवाइस में ये वर्क नहीं कर रहा है तो मैंने बता दिया आपको, आपने वन यू आई होम अपना अपडेट कर लेना। यहाँ पे आपको लिस्ट वाला ऑप्शन मिलता है, ये तो आपको पहले भी था। ग्रिड वाला ऑप्शन यहाँ पे आप चेंज हो चुका है, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं रिसेंट वाले ऑप्शन पे, तो आपको इस तरह का ग्रिड यहाँ पे देखने को मिलता है, बिल्कुल अलग डिफरेंट तरीके से, ठीक है, है ना कमाल का। तो और भी ऑप्शन यहाँ पे मिल जाते हैं, हाइड सर्च बार को आप हाइड कर सकते हैं, ठीक है। ऐप लेबल को यहाँ से आप हटा सकते हैं, शो कर सकते हैं, सॉरी ऐप लेबल जो होता है उसको शो कर सकते हैं यहाँ से। और भी ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। बॉटम गेस्चर सेंसिटिविटी सेटिंग को भी यहाँ से ऑन कर सकते हैं, allow button gestures full screen भी यहाँ पे आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है, जैसे तो इस तरह, है ना कमाल का। तो ये सेटिंग आपको नहीं देखने को मिली है, तो इस तरह आप इन डिवाइस की सेटिंग कर सकते हैं, one U I three point zero, three point one या फिर टू पॉइंट फाइव, कोई भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं। तो ये थी आज की वीडियो, मैं आशा करता हूँ पसंद आई होगी। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।